नमस्कार संगी हो, स्वागत है आप सबके हमन के यूट्यूब चैनल में। तो आज के वीडियो में हमन बात करबो छत्तीसगढ़ी के एक अउ नया पिक्चर आने वाला है जो कि 2022 में रिलीज होइया हवय। तो पिक्चर के बारे में बताए के पहले आप मन बताना चाहत हवं, अगर आप मन चैनल में नया हवव तो चैनल सब्सक्राइब जरूर करिहा और वीडियो पसंद आई तो वीडियो लाइक जरूर करिहा और कमेंट करके जरूर बताहा कि वीडियो कैसे लगिस तेला। तो जे हीरो के बारे में बात करना चाहत हन वो हीरो के नाम हवय Prakash awasthi जी, जो कि पिछले कई सालों पहले मया जैसे फिल्म में काम कर चुके हैं। इसे सतीश जैन जी ने बनाया था, जिसमें अनुज शर्मा भी मेन किरदार में थे। मया के बाद आप लोगों को बताना चाहूँगा, छत्तीसगढ़ की ऐसी मूवी है ये सबसे पहली जो कि एक पार्ट का तीन पार्ट बनने वाला है, जो कि मया बनी, उसके बाद मया टू, अब इसके बाद आने वाली है maya 3। जी हाँ, आप लोगों को सुन के यकीन नहीं हो रहा होगा कि maya 3 का अनाउंसमेंट हो गया है। मैं आपको प्रूफ भी दिखाऊंगा, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें, एक भी सेकंड मिस मत करना, ताकि आप लोगों को ये मत लगे कि मैं फेंक रहा हूँ। तो maya 3 में जो कलाकार हैं वो लिप्सा मिश्रा, Prakash awasthi और जो एक और लीड कलाकार निभाएंगे वो है मया के मंदिर के हीरो नितिन ग्वाला, जो कि आप इस मूवी को जाकर यूट्यूब में देख सकते हैं मया के मंदिर को। तो इसमें जो कलाकार हैं नितिन ग्वाला और लिप्सा मिश्रा, ये दोनों नए कलाकार हैं। तो लिप्सा मिश्रा आप लोग जानते होंगे, तो अभी जो नया मूवी आया है मार डारे माया मनोज शर्मा का, उसमें ये लीड एक्ट्रेस के तौर पे काम कर चुकी है। ये उड़ीसा से रहने वाली है। इनके बारे में और भी वीडियो बना दूंगा डिटेल में कि ये chhattisgarhi film इंडस्ट्री में कैसे आए। तो चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर रखना। तो चलिए आप लोगों को अपना प्रूफ दिखाने जा रहा हूँ। तो जैसा कि आप लिप्सा मिश्रा को देख रहे हैं, इनसे पूछताछ किया था maya 3 के बारे में। अब इससे भी बड़ा प्रूफ आप खुद देख लीजिए, वीडियो को पॉज कर लीजिए थोड़ा और देख सकते हैं क्या लिखा है। मया 2 के बाद अब Prakash awasthi लेकर आने वाले हैं maya 3, मुहूर्त 10 को, 10 अप्रैल को इसका मुहूर्त स्टार्ट हो गया है। अब आप लोगों को यकीन हो गया होगा कि मैं झूठ नहीं बोल रहा हूँ, मैं जो भी जानकारी देता हूँ एकदम सच जानकारी देता हूँ। तो Prakash awasthi जी की इस मूवी के लिए आप कितने एक्साइटेड हैं ये ज़रूर बताना। अभी रुको, अभी वीडियो ख़त्म नहीं हुआ है। तो Prakash awasthi जी के बारे में मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि ये काफ़ी सालों से अभी मूवी में नहीं दिखे हैं, बहुत सालों बाद इस मूवी में आ रहे हैं, वो भी पार्ट 3 लेकर। तो छत्तीसगढ़ की ऐसी मूवी है जो कि पार्ट 1, पार्ट 2 और पार्ट 3 में रिलीज होने वाली है, जो कि पार्ट 1 और पार्ट 2 सुपर हिट और सुपर डुपर हिट हुई थी। तो आप लोग तो मया फिल्म देखे ही होंगे, जिसमें अनुज शर्मा, Prakash awasthi ये दोनों लीड कलाकार में थे, जो कि बहुत ही बड़ी सुपर डुपर हिट हुई थी। उसके बाद आई थी अपनी मूवी मया 2 कुछ सालों बाद। मया 2 में आप लोगों को Prakash awasthi लीड रोल में दिखे होंगे, जो कि कहानी दोनों का सेम ही था ना, मया 1 मया 2 का। लेकिन इस बार का कहानी जो है वो कुछ नया देखने को मिलेगा, क्योंकि इसमें और बड़े-बड़े कलाकार शामिल किए गए हैं, लिप्सा मिश्रा जैसे, जो कि उड़ीसा में भी काम कर चुकी है ना, उड़ीसा की टीवी एक्ट्रेस भी है और फिल्म एक्ट्रेस भी है। तो देखना अच्छा रहेगा कि मतलब कैसे लगता है मूवी, कैसे बनता है, जो भी जानकारी रहेगा आप लोगों को मैं ला कर दे दूंगा। तो मिलते हैं अपने अगले वीडियो पे। चैनल सब्सक्राइब जरूर करना, कैसा लगा कमेंट जरूर करना। जय जोहार, जय छत्तीसगढ़।